दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपनी YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि हम देख पा रहे हैं, आपके बीच में एक लेटेस्ट मुद्दे मुद्दे पर हम चर्चा कर रहे हैं, यूपी scholarship अपडेट। जैसा कि आप सभी के लगातार कमेंट ये आ रहे थे कि भैया आखिरकार क्या आवेदन करने के लिए जैसे 2023 और 24 में जितने भी अभ्यर्थी छूट गए थे उन्हें आवेदन करने के लिए क्या वेबसाइट दोबारा से खोली जा रही है? तो बिल्कुल उसी चीज़ को लेकर हम आपके बीच में उपस्थित हैं 28 अप्रैल बिग अपडेट्स। तो बिल्कुल यूपी scholarship form 2023-24 के तहत आवेदन करने के लिए एक और सुनहरा अवसर आपके बीच में आया हुआ है। हमने सुबह एक वीडियो आपके बीच में बनाया था जिसमें मैंने आपसे कहा था कि जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाती तब तक हम इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते कि आखिरकार आवेदन की जो वेबसाइट है वो दोबारा से खोली ही जाएगी। लेकिन सारी चीज़ों को दरकिनार करते हुए ऑफिशियल नोटिस आपके बीच में आ चुकी है। आवेदन के लिए खुली जो है दोबारा से वेबसाइट नीचे यहाँ देख सकते हैं, कहा जा रहा है सिर्फ यही छात्र आवेदन कर सकेंगे। लेकिन इस नोटिस में एक कंडीशंस दी गई है, वो कंडीशंस क्या है, सिर्फ कौन से छात्र आवेदन कर पाएंगे, बिल्कुल अभी हम आपको बताते हैं। बीएड वीटीसी इत्यादि के लिए सुनहरा अवसर, जाहिर सी बात है बीएड और वीटीसी इन सभी का जो सत्र है थोड़ा सा विलंब से चला हुआ था और ऐसे में कुछ अभ्यर्थी जो है आवेदन करने से छूट गए थे। तो बिल्कुल जो लोग आवेदन करने से छूट गए हैं उनके लिए ये सुनहरा अवसर कहीं ना कहीं दिया गया है। तो चलिए, आप इंतज़ार कर रहे हैं ऑफिशियल नोटिस का, तो हम आपके बीच में ऑफिशियल नोटिस दिखाने का प्रयास करते हैं। लेकिन फिर से मैं एक निवेदन करना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, क्योंकि शिक्षा से जुड़ी हर अपडेट्स मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपके बीच में प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए यहाँ देख सकते हैं आपके बीच में ये ऑफिशियल नोटिस लगी हुई है। सबसे ऊपर कहा जा रहा है कि निःशुल्क प्रेस विज्ञप्ति, ठीक है। देखिए इसके अंतर्गत कहा जा रहा है वित्तीय वर्ष 2023-24 अनुसूचित जाति एवं जनजाति छात्रों हेतु जो है शासनादेश संख्या इतना जो है दिनांक 11 जनवरी 2024 के अनुक्रम में द्वितीय चरण के छात्रों हेतु त्रुटिपूर्ण जो है छात्रवृत्ति आवेदन को अपने स्तर से ऑनलाइन संशोधित करने के लिए छात्रवृत्ति पोर्टल जो है वो 26 अप्रैल 2024 से 3 मई तक खोला गया है। ये सिर्फ अगर हम बात करें नए छात्रों के लिए, अभी इसमें कहीं भी कोई भी जिक्र नहीं किया गया है, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ इसमें बात किया जा रहा है जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थी हैं, जिनका डाटा किसी कारण से कहीं कोई त्रुटि हो गई थी, उन्हें ऑनलाइन संशोधित करने के लिए छात्रवृत्ति का जो पोर्टल है वो 26 अप्रैल 2024 से 3 मई 2024 तक खोला गया है। ठीक है, छात्रों द्वारा संशोधित आवेदन पत्रों को जो है शिक्षण संस्था द्वारा अपने पोर्टल से ऑनलाइन अग्रसारित करने की तिथि जो है वो 26 अप्रैल से ही शुरू है और 7 मई तक फाइनली वो निर्धारित तिथि के अंदर कर पाएंगे। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं इस ऑफिशियल नोटिस का जिक्र जो है सुनीता सिंह, जिला समाज कल्याण अधिकारी लखनऊ। ठीक है, यानी अगर हम इसकी बात करें तो इसमें नए अभ्यर्थियों को आवेदन करने का जो मौका है इस ऑफिशियल नोटिस के अकॉर्डिंग तो नहीं दिया जा रहा है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि भैया आप तो अभी बात कर रहे थे नए अभ्यर्थी भी आवेदन कर पाएंगे। देखिए, हालांकि चर्चा इस बात की भी है कि नए अभ्यर्थी जो, जो अभ्यर्थी छूट गए हैं उनको भी आवेदन का मौका मिल जाए। ठीक है, प्रयास इसका भी है। हालांकि इसके संदर्भ में जब कोई सूचनाएं होंगी तो बिल्कुल हम अपने चैनल के माध्यम से हम आप सभी को जरूर बताएंगे। ठीक है, बाकी एस सी एस टी के छात्र जिनके फॉर्म में कहीं कोई त्रुटियां हैं वो लोग अपने त्रुटियों को जो है अविलंब जो है पोर्टल पर जाकर अपने डाटा को संशोधित कर लें और संशोधित करने के बाद वो अपने कॉलेज में ले जाकर जमा कर दें, उसके बाद ही आप scholarship का लाभ ले पाएंगे। ठीक है, तो आशा करते हैं दिए गए जानकारी से आप संतुष्ट हैं। बाकी नए अभ्यर्थी बिल्कुल परेशान न रहें, आप सभी के लिए भी लगातार प्रयास जारी है। जैसा भी होगा आप इसी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, हम चैनल के माध्यम से आपको जरूर इन्फॉर्म करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks, धन्यवाद।